छोटी छोटी मगर काम की बातें। पहला, अगर आपके होठ फटते हैं तो देसी घी को गर्म करके अपने होठों पर लगाने से लाभ मिलता है। दूसरा, अगर मुँह से बदबू आती है तो एक छोटा टुकड़ा दालचीनी मुँह में लेकर चूसने से मुँह की बदबू से निजात मिलता है। तीसरा, अगर आपके बाल असमय सफ़ेद हो रहे हैं तो नहाने से आधा घंटा पहले प्याज का पेस्ट अपने बालों पर लगाएँ। चौथा, अगर आपका शरीर कहीं जल गया है तो जले हुए स्थान पर आलू पीसकर लगाने से तुरंत आराम मिलता है। पांचवा, अगर किसी ने शराब ज़्यादा पी ली है तो उसे ककड़ी या खीरे का रस पिलाने, खिलाने से नशा उतर जाता है। मानसिक धर्म में दर्द से निजात पाने के लिए ठंडे पानी में दो तीन नींबू निचोड़ कर पिएँ। सातवां, तेज सर दर्द से राहत पाने के लिए सेब को छीलकर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें और इसमें एक चुटकी नमक मिलाकर प्रातः खाली पेट खाएँ। आठवां, अगर पेट में केंचुए या कीड़े हैं तो सेम के पत्तों के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर पीने से केंचुए या और कीड़े तीन चार दिन में बाहर निकल जाते हैं। नौवां, काले होठों को गुलाबी करने के लिए मक्खन में थोड़ा सा केसर मिलाकर रोज़ाना होठों पर लगाएँ। दसवां, अगर आपको कब्ज की शिकायत है तो रोज़ाना सुबह एक गिलास पानी में दो चम्मच चीनी, एक चुटकी काला नमक और आधा नींबू निचोड़ कर पीने से कब्ज की समस्या से छुटकारा मिलता है। ग्यारहवां, अगर मुँह में छाले हो गए हैं तो केले के पेस्ट से, पेस्ट में शहद मिलाकर खाएँ। बारहवां, दांत में दर्द होने पर सेंधा नमक और हल्दी पीसकर उसमें सरसों का तेल मिलाकर प्रतिदिन सुबह शाम मंजन करने से दांत दर्द में आराम मिलता है। तेरहवां, प्रतिदिन गर्म पानी में नींबू और शहद मिलाकर खाली पेट पीने से मोटापा दूर होता है। चौदहवां, रोज़ाना सुबह दूध के साथ आंवला खाने से हाई ब्लड प्रेशर से राहत मिलता है। पंद्रह, नींबू के रस में थोड़ा सा नमक मिलाकर नहाने से सुंदरता बढ़ती है और त्वचा का रंग निखरता है। सोलह, नींबू के रस में शहद और दूध पाउडर मिलाकर पेस्ट बना लें और इसे चेहरे पर लगाकर पंद्रह मिनट बाद धो लें। ऐसा नियमित करने से आपके चेहरे का रंग निखरेगा और सुंदरता बढ़ेगी। सत्रह, अगर गले में खराश की शिकायत है तो एक गिलास गर्म पानी में एक चुटकी हल्दी और आधा चम्मच नमक मिलाकर दिन में कम से कम चार पाँच बार गरारे कर, करने से आराम मिलता है। अट्ठारह, संतरे के रस में आधा चम्मच शहद मिलाकर दिन में तीन चार बार पीने से गर्भवती स्त्री को दस्त की समस्या से निजात मिलता है। उन्नीस, दांतों के दर्द से तुरंत छुटकारा पाने के लिए एक छोटा टुकड़ा अदरक चबाएँ। बीस, फोड़े फुंसी होने पर नीम की हरी पत्तियों को पीसकर गाय के घी में पकाकर फोड़े पर कपड़े से बाँध लें। इससे फोड़े फुंसी जल्दी ठीक हो जाएँगे। इक्कीस, अगर आपके सिर में रूसी है तो नारियल तेल में थोड़ा सा कपूर मिलाकर नहाने से एक घंटा पहले बालों में लगाएँ। बाईस, अगर आपको जुकाम है तो लौंग काली मिर्च से बनी चाय पीने पिएँ। तेईस, शरीर में कहीं भी चोट लगने पर और सूजन होने पर बर्फ़ की सिकाई करें, इससे काफ़ी राहत मिलेगी। चौबीस, लहसुन की तीन चार कलियाँ देसी घी के साथ खाने पर गैस की तकलीफ़ से छुटकारा मिलता है। पच्चीस, बार बार छींक आने पर एक गिलास गुनगुने पानी में काली मिर्च डालकर पीने से राहत मिलती है।